हलो दोस्तो वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल दोस्तो आज की सुड़ेम बात करने वाले हैं कि आप किस तरीके से अपने यूटूब चैनल के उपर CPM वर्क करके डोलर इंकरेज कर सकते हो अगर आपके यूटूब चैनल पर कम व्यूज आते हैं तब भी आप CPM वर्क करके डोलर इंकरेज कर सकते हो दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इस चैनल के उपर CPM वर्क किया था और आप देख सकते हो मुझे 32.44 डोलर की इर्निंग हुई है और आप किस तरीके से इर्निंग कर सकते हो तो दोस्तो इसके लिए आपको एक USA VPN की जरुरत पढ़ने वाली है उस VPN से ही आप अपने YouTube चैनल के ओपर CPM वर्क करके अच्छा कासा डॉलर इंक्रेज कर सकते हो तो उस VPN को डाउनूट करने के लिए सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर पर यहाँ पर जाने के बाद आपको सर्च करना है USA VPN जैसे ही आप यहाँ पर सर्च करोगे तो यहाँ पर आपको काफ़े सारे VPN देखने को मिल जाएंगे तो आपको यहाँ पर चार नमबर पर जो VPN दिख रहा है आपको उसको इंस्टॉल करना है जैसे आप इंस्टॉल कर लोगे उसके बाद आपको इस वाले VPN को ओपन करना है जैसे यह आप ओपन करोगे ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारी कंट्रीज और सर्वर देखने को मिल जाएंगे जहाँ पर जो आपको प्रोवारे सर्वर दिख रहे हैं उसके लिए आपको सब्सक्रिप्सन लेना होगा तो आपको यहाँ पर नीचे फ्री वाले सर्वर ही यूज़ करना है नीचे आनिक बाद आपको यहाँ पर लाश्ट वाला सर्वर को कनेक्ट करना है जैसे ही आप connect पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक add देखने को मिलेगा तो आपको इस add को watch करना है जैसे ही आप इस add को watch करोगे उसके बाद आपका VPN connect हो जाएगा VPN connect होने के बाद आपको अपनी वीडियो को किस तरीके से watch करना है तो सबसे पहले आपको जाना है YouTube पर यहाँ पर जाने के बाद आपको अपनी वीडियो को जिस भी ID से देखना है आपको उस email ID को login करना है जैसे ही आपकी ID login हो जाए उसके बाद आपको जिस भी वीडियो के उपर CPM work करना है आपको उसको यहाँ पर सर्च करके देखना है सर्च करने के बाद आपको उस वाली वीडियो पर क्लिक करना है जैसे आप उस वीडियो पर क्लिक करोगे आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दो एड और वीडियो के एंड में आपको दो एड देखने को मिलेंगे यहनी आपको इस वीडियो पर 4 आड देखने को मिलेंगे तो first वाले आड को आपको full watch करना है तो चलो इस वाले आड को full watch होने देते हैं याद रखे दोस्तों आपको केवल एक ID से ही एक ही वीडियो को watch करना है अगर आप ज़्यादा बार वीडियो को watch करते हो तो आपके चैनल पर invalid आने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो इस तरीके से आपको पहले वाले एड को वोच करना है यहाँ पर फर्ष्ट वाला एड वोच होने के बाद इस वाले एड के end में आपको इस एड पर क्लिक करना है क्लिक करके आपको इसकी वेबसाइट पर जाना है दोस्तो इससे यह होगा कि आपको जादा revenue मिलेगा इस वेबसाइट पर आपको जाने के बाद थोड़ी देर wait करना है और आपको scroll down करके इस वाले एड को क्लिक कर देना है इस website के बाद आपको जाना है बाहर और यहाँ जाने के बाद आपको second ad देखने को मिलेगा तो दोस्तो इस वाले ad को भी आपको full watch करना है अगर दोस्तो आपकी videos पर 100 plus views आते हैं तब ही आप एक ad पर click कर सकते हो अगर आप जादा ads पर click करते हो तो वहाँ पर आपको dollar store problem भी देखने को मिल सकती है तो आपको first वाले ad को इस तरह से देखना है और second वाले ad को भी आपको इस तरीके से watch करना है तो दोस्तो आप इस तरीके से अपने videos के उपर CPM worker के dollar increase कर सकते हो